Good morning students. Let's start meaning part of chapter 16 ways of traveling. Name of topic is transport on water. अगर आप पानी पे हम कहीं समुंदर में किसी ट्रांसपोर्ट के थ्रू जाते हैं तो उसके बारे में जहाँ स्टडी करेंगे। All vehicles that sail on water are means of water transport. जो सभी व्हीकल्स पानी पे चलते हैं उनको क्या उनसे ट्रांसपोर्ट बोलते हैं? Water transport. This is the oldest means of transport. ये एक पुराना वे है। Boat, ships, yachts, steamers and rafts are some of the vehicles used for water transport. तो जो हमारे पानी में चलने वाले कौन कौन से ट्रांसपोर्ट हैं? बोट, शिप, जास्ट, ये सभी क्या है? वाटर ट्रांसपोर्ट है। A ship is used for transporting large quantities of good to far off places. Ship किसके लिए यूज़ की जाती है? अगर आपने काफ़ी क्वांटिटी में कोई चीज़ें, गुड्स भेजनी हो, चीज़ें भेजनी हो किसी दू, कहीं दूर, तो उसमें शिप का यूज़ करते हैं। Fisherman to use boats to catch fish. जो फिशरमैन होते हैं, जो मछलियाँ पकड़ते हैं, वो किसका यूज़ करते हैं? बोट्स का। Which they then sell in the market, जिन्हें वो मार्केट में बेच देते हैं। India's coast line is protected by the Indian Navy in their huge modern ships that stay on the sea. तो हमारी जो इंडिया की आर्मी है वो क्या है, तो वो क्या करती है, जो इंडिया कोस्ट लाइन है इंडिया की, हमारी जो समुंदर में धरती के साथ साथ हमारी जो कोस्ट है इंडिया की, उसे कौन प्रोटेक्ट करता है? Indian navy. वो किस में रहते हैं? उनकी बड़ी बड़ी मॉडर्न शिप्स हैं जो क्या है, समुंदर में रहती हैं। Many people go for a cruise on large modern ships called liners. कुछ लोग क्या करते हैं, गो फॉर अ क्रूज, अगर उन्होंने पानी में ट्रैवल करना है तो वो किस में जा करते हैं? अ लार्ज मॉडर्न शिप्स में करते हैं, जिन्हें क्या बोलते हैं? Liners. Ferries carry passenger across river और लेक्स। अगर लेक्स में या रिवर्स में जाना हो तो पैसेंजर को कौन लेकर जाता है? फेरीज। सबमरीन्स और शिप्स, एक सबमरीन्स क्या होती हैं? शिप्स होती हैं that move completely under water, जो पानी के नीचे मूव करती हैं। The used by the military and scientist. ये किसके द्वारा यूज की जाती है? मिलिट्री के द्वारा या फिर साइंटिस्ट के द्वारा। Okay, look at the picture. ये किसके पिक्चर है? लाइनर की, जास्ट एंड क्या है? Raft. Okay, next is transport by air. जो हवा के थ्रू जो हमारे ट्रांसपोर्ट चलते हैं वो कौन से हैं? हवा में चलते हैं जो। All vehicles that move in the air are means of air transport. जो व्हीकल हवा में चलते हैं उन्हें कौन से ट्रांसपोर्ट बोलते हैं? Air transport. They carry both, दोनों को लेकर जाते हैं, पीपल को एंड गुड्स को। एयर ट्रांसपोर्ट इज दी क्या है, सबसे फास्टेस्ट है and the most modern means है। हमारा जो मॉडर्न मीन ऑफ ट्रांसपोर्ट क्या है?
एयर ट्रांसपोर्ट है। Aeroplane, helicopter, hot air balloons, gliders and rocket are some of the means of air transport. ये कौन से मीन्स हैं? एयर, ये सभी क्या हैं? एयर ट्रांसपोर्ट हैं। People can travel from one city to another और to any part of the world in aeroplane. इसके थ्रू लोग कहाँ जा सकते हैं? एक सिटी में से दूसरी में या फिर वर्ल्ड में कहीं। अगर उन्होंने एक सिटी में से दूसरी सिटी जाना है, एक कंट्री में से दूसरी कंट्री पूरे वर्ल्ड में, तो वो एरोप्लेन के थ्रू जा सकते हैं। People board them at airport from where where they take off and land. People कहाँ पे जाते हैं? अगर उन्होंने जहाज़ पे चढ़ना है एरोप्लेन में या फिर एरोप्लेन रुकता है, वो कहाँ पे? एयरपोर्ट पे। Goods transported by aeroplanes also reach the airport. जो गुड्स हमने ट्रांसपोर्ट करनी, मतलब एरोप्लेन के थ्रू जो गुड्स जाती हैं वो भी कहाँ पे आती हैं? एयरपोर्ट में। From where they are loaded on a plane, वहाँ पे उनको प्लेन में लोडेड किया जाता है। Okay, next is how do we travel. हम कैसे जाते हैं? We choose different vehicle depending on how far we need to travel, the time we have and the cost of travel. हम क्या करते हैं, अलग अलग व्हीकल यूज़ करते हैं। वो किसके ऊपर डिपेंड करता है कि हम कौन सा व्हीकल यूज़ कर रहे हैं, कितनी दूर हमने जाना है या फिर कितने टाइम में जाना है या फिर उसकी कितनी कॉस्ट है। Short distances can be covered using bicycle. अगर आपने छोटे डिस्टेंस पे जाना है तो आप अपने बाइक साइकिल का यूज़ कर सकते हैं, स्कूटर का, मोटरसाइकिल का, बसेस या फिर कार का। We travel to our school, हम अपने स्कूल किसमें जाते हैं? स्कूल बस में। Go to a nearby market by rickshaw, bicycle या फिर अपने स्कूटर पे जाते हैं अगर हम मार्केट में जाते हैं नेड़े की नज़दीक जो भी आपके market. Longer distances are covered, अगर आपने लॉन्ग डिस्टेंस पे जाना है वो किसके थ्रू जाएंगे? कार्स के, ट्रेन्स या फिर trams, metro, rails, buses, trucks, aeroplane and ships में। Train travel has been the most popular form of long distance travel in India. अगर आपने लॉन्ग डिस्टेंस में जाना है तो ट्रेन ट्रैवल सबसे मेन पॉपुलर है जो हमारा ट्रैवल है, ट्रांसपोर्ट है। Our grandparents travel mostly by trains for vacations और to meet family members in far off cities. हमारे जो ग्रैंड पेरेंट्स थे वो क्या करते हैं, पहले ट्रेन्स का यूज़ करते थे। अगर उन्होंने कहीं वेकेशन पे जाना हो या फिर उनका कोई भी जो फैमिली मेम्बर है दूर रहता है किसी और सिटी में, तो वो किसके थ्रू जाते थे? ट्रेन के। Recently air travel has become an easy way of travelling from one city to another. तो अब क्या हो गया, हमारा जो एयर ट्रैवल है वो सबसे इजी वे है जाने का एक सिटी में से दूसरी city. Over the years many airlines companies have started flying to many cities within the India. तो क्या है, साल जैसे जैसे साल जाते जा रहे हैं तो हमारी बहुत सारी ऐसी एयरलाइन कंपनीज हैं जो क्या कर रही हैं, अपना स्टार्ट क्या कर रही हैं, फ्लाइंग टू मैनी। अगर किसी और सिटी में जाना है तो ऐसे वो अपना एरोप्लेन्स वगैरह सभी कंपनीज मैनेज कर रही हैं। This has made long distance travel by air easier and more comfortable. तो इसमें हम अगर हमने क्या करना है, लॉन्ग डिस्टेंस से जाना है तो ये इजी हो जाता है एयरलाइन के थ्रू या फिर और क्या होता है? Comfortable. Rockets are required to travel to outer space. Rocket किस लिए यूज़ किए जाते हैं? अगर आपने आउटर स्पेस में जाना है, लाइक टू गो, अगर मून पे या फिर किसी प्लानट पे, मार्स पे जाना है तो आप किसके थ्रू जाओगे? रॉकेट्स के थ्रू जाओगे। टॉपिक इज स्पेशल व्हीकल्स। अब हम जो हमारे कुछ व्हीकल स्पेशल होते हैं उसके बारे में आपको बताएंगे। जैसे इन पिक्चर्स में दिया, there are many vehicles that are used for specific purpose. कुछ ऐसे व्हीकल्स होते हैं जो स्पेसिफिक पर्पज लिए यूज़ किए जाते हैं। These are called special vehicles. उन्हें कौन से व्हीकल्स बोलते हैं? Special vehicles. First one is an ambulance carry sick and injured people to the hospital. ये कौन सा व्हीकल है? एम्बुलेंस है। ये क्या करती है? जो लोग इंजर, जख्मी हुए होते हैं या फिर सिक, बीमार हुए होते हैं, उनको कहाँ लेकर जाती है? हॉस्पिटल में। Next is a fire engine is use for putting out fires. Fire engine किसके लिए यूज किया जाता है? फायर इंजन है, ये फायर लगाने में यूज किया जाता है। Police jeep carries police officer to help people. ये किसकी जीप है? पुलिस की जीप है। ये किसको लेकर जाती है? पुलिस ऑफिसर्स को लेकर जाती है। अगर किसी भी पीपल को हेल्प होती है तो पुलिस ऑफिसर इसमें जाते हैं। A police jeep carries police officers to help people. तो जो पुलिस जीप है ये क्या किसको लेकर जाती है? पुलिस ऑफिसर्स को लेकर जाती है पीपल की हेल्प के लिए। Next is a mail van carries letter and parcels from the post office to different parts of the city. तो ये क्या है बेटा? एक मेल वैन है जो हमारे लेटर्स आते हैं, कोई डालता है ना किसी को लेटर या फिर पार्सल आते हैं हमें, क्या करती है ये? पोस्ट ऑफिस से उसको जो सिटी है उसके डिफरेंट पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। Next is an ice cream cart keeps the ice cream frozen. तो जो आइसक्रीम कार्ट है, आइसक्रीम वाली गाड़ी है, वो किसको लेकर जाती है? आइसक्रीम फ्रोजन को रखती है। Next is vegetable carts are used by vendor vendors to sell vegetables and fruits. ये जो वेजिटेबल कार्ट्स है ये कौन लेकर जाता है? जो वेंडर्स मीन्स व्यापारी होते हैं, जो सब्जियां बेचते हैं, फ्रूट बेचते हैं, वो इसे लेकर जाते हैं। Next is in the olden days, पुराने दिनों में क्या होता था? People walk as much as possible और would cycle to nearby places. पुराने दिनों में लोगों से जितना चला जाता था वो अपना जो डिस्टेंस ऐसे ट्रैवल करते थे या फिर साइकिल पे अगर कहीं नज़दीक जाना होता था। Therefore there were less traffic jams and less air pollution. तो क्या होता था वहाँ, तब क्या होते, जाम भी कम होता था, ट्रैफिक जैम, और क्या होता था, जो पोल्यूशन है, जो गाड़ियाँ अब कितना पोल्यूट करती है हमारी एयर को, वो भी नहीं होता था। Nowadays there are too many vehicles on the road. आजकल क्या है कि बहुत सारे व्हीकल्स रोड पे होते हैं, which causes frequent traffic jam, जिससे क्या हो जाता है, ट्रैफिक जैम लग जाता है।
जिस this increase the air pollution ऐसे क्या होता है, हमारी हवा क्या होती है, पोल्यूट होती है, प्रदूषित होती है। We must be careful about using a particular means of transport. तो हमें जिस भी आप ट्रांसपोर्ट का यूज़ कर रहे हो उसको बड़े ध्यान से करना चाहिए। We should walk as much as possible. हमें उतना जितना आप चल सकते हो उतना हमें वॉक करना चाहिए। And try not to use a vehicle for short distance. अगर आपने कहीं शॉर्ट डिस्टेंस पे जाना है, नज़दीक ही जाना है, तो आप अपने व्हीकल का यूज़ ना करें, अपने वॉक आप मतलब सिंपल चलकर जाएं, ताकि हमारा जो एयर है वो कम पॉल्यूट हो। Thanks students, have a nice day.